पीता क्या होते हैं ये उनसे पूछो जिनके सिर से पीता का साया जल्दी उठ गया ऐसा ही हाल कुछ प्रियांका चोपडा का है प्रियांका चोपडा के पीता असोग चोपडा अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन एक्ट्रेस उन्हें हर पल याद करती है हाल में एक्ट्रेस यूथ फर हर चीज की जानकारी होने का दबाव होता है मुझे याद नहीं कि मैं अपनी मा के कितने बर्थडे भूल गई हूं कितनी बार उन्हें विश्च देने से चुक गई हूं 20 साल की में कितनी बार फोन करना भूल गई तो कितनी बार दीवाली मिस्स कर दी पिता के लिए नहीं था वक्त इसके साथ ही एक्ट्रस ने आगे लिखा जब तक मेरे पिता गुजर नहीं गए मेरे पास उनके साथ दिवाली मनाने का वक्त नहीं था वो जब विमार हुए तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी वो एक ही फल था जब मुझे आसास हुआ कि life बहुत चोटी है, हम लोग बहुत चोटी चोटी चीजों के बारे में सोचते हैं, जबकि हमारे पास चिंता करने की कई बड़े चीजे हैं, पिता के नाम का टैटू, प्रियांका चोपडा, अपने पिता के कितने करीब थी, इसका सबुत उनके हाथ में बना टैटू है, ए एड़ीज लिटिल गर्ल आपको बता दें एक्ट्रेस हाल ही में मुंबई ममी फिल्म फेस्टिवल को एटेंड करने आई थी इस फेस्टिवल में एक्ट्रस की लुक की खूब तारीफ हुई थी हलाकि एक्ट्रेस ने कजिन परनीती चोपड़ा की साधी में नहीं आ पाई थी हुआ की लुक की खूब की साधी मुंब।